नमस्कार मेहुरिया पिपलिवाल आप देख रहे हैं कुकड़ेश्वर नगर से संचालित MP7 News इसकुल मेदान में तीन दिवसी मालवा मेवार ओपन केसरी कुष्टी महादंगल का हुआ शुभारव आज शनिवार को है दूसरा दिन महिलाय पहलवान लड़ेगी कुष्टी कर रविवार को महादंगल का होगा समापन देखिए नारायन सोमानी जावत की विशेश खवर बेंगनपूरा इस्तित श्री पंच मुखी बजरंग व्यायाम शाला जावत के तत्वाधान में जन सयोग से तीन दिवसी मालवा मेवार कुष्टी महादंगल ओपन एवं वेट चेंपियन को शुक्रवार को बसिस्टेंड इस्तित इस्कूल मेदान पर क्षेत्री सांसद सुधीर गुपता ने फीता काट कर कुष्टी महादंगल का शुभारम किया कुष्टी संरक्षक व अखाडा उस्ताद घिसालाल भेरावत ने बताया कि जावद नगर एवं पाहर से आए पहलवानों का बारी-बारी से वेट हुआ साथी वेट के आधार पर पहलवान दंगल में उत्रे ओपन केश्री में पहलवान किसी भी ख्यत्र से आकर कुष्टी लड़ सकता है उस्ताद घिसालाल भेरावत ने बताया कि तीन दिवसी विराट मालवा में वाण ओपन कुष्टी प्रतियोगिता एवं महा दंगल में जावत, इंदोर, उज्जेन, रतलाम, नागदा, खाचरोत, मनसोर, नीमच, कोटा, मोडी एवं समीप्राच, बिलवाडा, उदैपूर, निमाहेडा, नाथ द्वारा, पूर, आधी, ख्यत्रों के पहलवान इस महा दं दंगल में शामिल हुए हैं, साथ ही पहलवान कुष्टी दंगल में अपनी अपनी कला का जोहर दिखा रहे हैं, आपको बता दे कि इस बार मालवा मेवार ओपन कैसरी कुष्टी महा दंगल में महिला पहलवान भी भाग लेकर महा दंगल में आकर्शन का केंद्र हैं, आज शनिवार को कुष्टी महा दंगल का दूसरा दिन है साथ ही कुष्टी महा दंगल दोपहर तीन बजे से प्रारंब होगी साथ ही दुधिया रोश्णी में पहलवान अपनी अपनी कला का प्रदर्शन करेंगे कल रविवार को अंतीम दिन यानी की कुष्टी दंगल का समापन ह कुष्टी शुभारम के मोके पर अखाडा उस्ताज गीसालाल भेरावत, मुबारिक पहल्वान, जीला महामंत्री शाम काब्रा, सांसत प्रतिनीधी विनोत पाटिदार, मंडल अध्यक्ष सचिन गोकरू, महामंत्री जैप्रकाश पांडला, भाजपा नेता संजीर शर्मा, योगी युवा वाहिनी प्रदेश अध्यक्ष नारायन सोमानी, पूर्व मंडल अध्यक्ष शांतिलाल बगड, नगर अध्यक्ष केलाश प्रजापत, संदीब बाफना, दीपक तडबा, राकेश धारू, परप्रहलात जटिया, लोकेश चोहान, सूरेश एरन, कनेया लाल वीरवाल, लाला चंदेल, कुल्दी पेरागी, रितेश शर्मा, अर्जुन प्रजापत, गनेश पहलवान, गोविन गुपता, इल पहलवान गण उपस्ति थे, स्वागत भाशन, संजी शर्मा ने किया, संचालक, जय प्रकाश, पांडला ने किया, आपने अभी तक MP7 News चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है, तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें